अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी रगी हो तो आज की वीडियो बहुत साथ ही डिफेंट है उन लोगों के लिए जो की मेकप जिल्दी नहीं करना चाहते और बहुत साथ सबसे बड़ी बात यह होती है कि हम लोगों के प्रॉलम होती है यह नहीं यह वाला रात का मेकप है तो इसे हम नहीं करेंगी हाज पर यह सब्सक्राइब कर बहुत अच्छा तो नहीं करते हैं और यह चाहिए होगा और पाठी मेकप लोग ए इस जो कि अप एजिली हर कोई बि क्योंकि इसमें मैं कुछ extra नहीं लगाने वाली कुछ extra maps नहीं लगाने वाली जिससे आपको यह लगेगी यार यह make-up तो बहुत complicated है ऐसे बिल्कुर नहीं है क्योंकि बहुत से लोग दिखाते हैं कि लोग सबसे पहले यह सोचते हैं कि यह blush हमारा favorite नहीं है लोग lipstick का हम लोग ने lipstick का वह कर रखाए कि lipstick लगा लो cheeks पे तो इदर अच्छा सा matching color आ जाता है और अपना desire color आ जाता है lipstick mix करके हम दो lipstick mix करके लगा लगा ले तो हमें alternative favorite color मिल जाता है कुछ इसी तरह हम सब hacks निकालते हैं तो friends मैंने भी make-up look बहुत simple सा किया है अगर आपको अच्छा लगे तो please मैंको comment section में जरूर बताईएगा और like भी जरूर कीजिएगा तो let's get started सबसे पहले friends आते हैं moisturizer की बारे तो friends moisturizer की बारे तो moisturizer की जरूर कीजिए makeup base है क्योंकि makeup base start होता आपका moisturizer से अगर आपका moisturizer अच्छा नहीं होगा अगर moisturizer यूज नहीं करेंगे तो आपका makeup जल्डी उतार जाएगा उसके बारे आता है primer की बारे friends मैं आपको prefer नहीं करूंगी कि आप rose primer लगाएगे अगर आप कही रोज जा रहे तो आप aloe vera gel पका लगाएगे क्योंकि aloe vera gel is the best वो primer की तरह काम करता ही है और आपको expensive primer लेने की ज़र्वत नहीं है अगर आप specific लेते हैं तो उसमें silicone होते हैं क्योंकि हमारी skin के लिए बहुत जादा ही problem cost करते हैं तो इसके लिए सबसे बड़ा alternative hack है कि आप हमेशा पतंजली का aloe vera gel या फिर कोई भी brand का aloe vera gel जरूर लगाएगे उसके बार आता है friends foundation की बारी तो foundation के लिए मैं पास यहाँ पे है blue heaven का x factor foundation all-in-one beauty basic foundation जो की मेरा shade है natural तो आप इसको जरूर लगा तो मैं start करते हूं लगाना तो आपको थोड़ा सा product लेना है जादा नहीं लेना है जैसे कि मैं एक pump में ही मेरा हो जाएगा काम इतना आपको लेना है आपको इसे पूरे face में लगा लेना है और अच्छे से ब्लेंट कर लेना है beauty blender से तो friends जहां चाहां आपको डाक से आपको तो आप उस तरह से foundation cover कर लेजिए और इसको beauty blender की help से damp beauty blender की help से इसे अच्छे से blend कर लेजिए क्योंकि जब आप damp beauty blender मतलब wet beauty blender use करेंगे तो आपका product अच्छे से मिल जाएगा और आपको extra महनत की जरवत नहीं पड़ेगी तो friends सामने देखा मैंने foundation को अच्छे से blend कर लिया with the help of this beauty blender और friends अगर आप bb cream उस करना चाहते हैं तो आप bb cream भी use कर सकते cc cream भी use कर सकते लेगे मैं को foundation all in one coverage है blue heaven का तो सबसे बड़ी आपको यह लगा इसलिए मैंने लगा लिया तो थोड़ा सा beauty blender में ले लेंगे आपको ज्यादा सा ज्यादा फोट नहीं लेना है क्योंकि बस आपको setting करना है उससे जादा आपको जवरत नहीं है कुछ करने की क्योंकि अगर आपका ताकी foundation आपकी अपनी जगह से ही लेना तो वह अगर आपको foundation टिकार है उस जगह पर थोड़ा सा मैं eyeballs के उसमें लगा लूँगी क्योंकि बहुत से लोगों को eyeballs में भी problem हो जाती है कि उनका sweating स्टार्ट हो जाता है इधर से ही तो मैं beauty blender की मदद से ही अपने neck area के उसमें लगा लूँगी और अच्छे से जहां जहां आपको लगता है आप अच्छे से लगाने तो friends देखे मैंने अपने जो translucent powder उसे भी मैंने अपने face को set करती है उसके बाद उसके बाद आती है eyes की तो eyes में अगर आप eyeshadow लगाना चाहते हैं तो it's so tip to you तो मैं यहां पर mask का eyeshadow palette मूँगी जो की मेरा favorite eyeshadow palette है क्योंकि इसमें आपको all time makeup look carry on के लिए मिल जाता है तो मैं यहां पर dark colors अभी बिल्कुल नहीं लूँगी मैं यहां पर यह वाला brown color है इसी से मैं लूँगी अपने brush में और around से अपने eyes के उसमें लगा लूँगी on makeup को complete करती हूं eyes का eye makeup को अच्छे से करना है अगर आप eyeshadow use नहीं करना चाहते तो यह आपकी मर्स ही है totally up to you लेकिन मैं थोड़ा सा tint करने के लिए अपने eyes को थोड़ा से brown color से ही इसे use करूंगी फिर उसके बाद friends इसी साब का transition color भी बन जाएगा और इसी तरह आप पुरे अपने eyes में spread कर लीजे उसके बाद friends मैं यहां पर यह वाला color जाब देख रहें इसको आप ले सकते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा एसे इस पर करके इसमें आप अराम से इसको अपने make-up को अराम से carry on कर सकते हैं अगर आप थोड़ा सा shimmer करना चाहते हैं तो वह आपका रात के make-up के लिए perfect बैठेगा तो लेकिन मैं इसे अभी nude make-up ही बहुत साथा light make-up ही रखना चाहते हैं तो मैं अपने इसमें ऐसे में रख लोंगी अपने eyes shadow को अच्छे से complete कर चुका है अपने eyes shadow को अच्छे से complete कर चुका है आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा light make-up रखा है मैंने उसके बाद में mascara अभी इसमें मैं liner कुछ ही लगाऊंगी मैं इसमें पर mascara यूज़ करूँगे blue heaven का ही तो यह कोई ज़्यादा अच्छा नहीं लगता लेकिन हाँ temporary basis के लिए या फिर आप transparent mascara भी लगा से अगर आप mascara भी ब्लैक लगा कर नहीं लगाना चाहते तो मैं भी liner से इसको नहीं करूँगी यह ज़्यादा आपकी आइस को इदम अवेर लुक दे देता है अच्छा सा लुक दे देता है तो मैं mascara से अपने अपने आयलाशिस को mascara करूँगी तो फ्रेंड सामें देखा कि मैंने अपने eye makeup को अच्छे से complete कर चुका है पिनल लाइनर के और मैंने काजल लगा के अपने eye makeup को complete कर चुका है कि बाहाब blush की बार जाती तो मैं आलोंगी 504 blush जो की है blue heaven का यह थोड़ा सा pinky shade में आ जाता है अगर मैं आपको स्वास्त खांतो कि इस बिल्कुल भी इसमें chunky glitters नहीं है तो आप इसे अराम से लड़ा सकते हैं इतना सा लेंगे और इसे अच्छे से face के apple of your cheeks में इसे apply कर रहेंगे और circle of motion में लगाएंगे ताकि आपका जो blush है वह act करें अच्छे से और अगर आपको उसका और चाहिए तो आप इसे दो बार brush करके लगा सकते हैं तो इससे आपको क्याता है कि इसमें चाहिए make up करें ना करें लेकिन हमेशा blush जरूर लगाएं यह blush से ही आपका जो definition मिलता है cheeks को मिल जाता है contouring highlighting छोड़ दीजिए अगर आप नहीं कर सकते तो blush तो जरूर लगाएंगे तो यह बाँ मैं यहां भी लगाऊंगी circle of motion पे अच्छे से तो friends हमने देखा मैंने blush लगा चुका अपने cheeks पे तो यहां तो friends last time आती है हमारे lips की बारी तो lips में आपको इपने favorite lipstick लगा सकते है lip stain लगा सकते है peel off lipstick भी लगा सकते है लेकिन में पास यहां ADS की lipstick है जो की थोड़ी सी light matte है आपको दिखा देते हैं इसका color कुछ इस तरह से है तो मैं इसका swatch लिकाँ तो कुछ इस तरह से है बहुत साथ ही इनन प्यारा सा color लगता है मैं कोई वाला यह तो matte है दूसरी बाद यह बहुत साथ ही light है अगर आपसे अदाम से तहीना कहीं carry on करके लगा सकते है इसमें कोई compulsion नहीं है तो friends मैं यह वाला अपनी lips पे लगाती हूँ तो friends आपने देखा कि मैंने किस तरह से अपना lips में भी stain कर चुका है लगा चुकी है बिलकुल मनलब थोड़ी बहुत moisturizing है बिलकुल ही matte नहीं है थोड़ी सी matte है तो friends आप देख सेते हैं इस वाले makeup लोग को friends आप कहीं भी carry on कर सकते है और अपने hairs को अगर आप tie on करना चाहते है क्योंकि अगर hair ज़्यादा oily हो जाते है तो आप इसे अराम से carry on कर सकते है और दुसी बात यह है कि friends अगर आप बार खोड़ के जाना चाहते है तो आप you can easily go out और इसके पात अपने fringes को आगे निकाल सकते हैं तो friends अगर आपको मेरा make-up लोग अच्छा लगया हो तो please मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा और hit the like button also notification bell को please जरूर से press कीजे और please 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 friends मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा till then